नमस्कार दोस्तों आपका हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है दोस्तों आज हम आपके लिए बहुती खास वीडियो ले क्या हैं इस वीडियो गंदर हमको बताने वाले हैं अलसी के बीच के फाइदे जी हाँ दोस्तों अलसी के बीच के फाइदे आपको जानकर आप उसके फायदों को जानकर आप हैरान रहाएंगे कि अलसी के बीच के फायदे कितने होते हैं दोस्तो बूरे काले रंग के ये छोटे छोटे बीच हिर्दय रोग से आपकी रच्छा करते हैं इसमें उपस्तित, घुलंसील, फायवर्स, प्राकर्तिक रूप से आपके सरीर में कॉलेस्ट्रोल को नियंदित करने का काम करता है इससे हिर्दय की धमनियों में जमा कॉलेस्ट्रोल घटने लगता है और रक्त प्रवा बहतर होता है नतीज़ क्या होता है कि हार्ट अटक की संभामना नहीं के बराबर हो जाती है दोस्तों, दूसरा फायदा है बलसी में ओमेगा 3 बर्पूर मात्राव पाया जाता है जो रक्त प्रवा को बहतर कर खुन के जमने या ठकका जमने से रोगता है जो heart attack का कारण बनता है ये रक्त में मौझूद कॉलेस्टरल को कम करने में भी सहिक होता है दोस्तो अब तीसरा आम फारा बताने वाले हैं आपको कि यह सरीर के अत्रिक्त बसा को भी कम करता है जिसे आपका बजन कम होने में सहिता मिलती है चौते फायदे की बारे में बात करते हैं अलसी में मौझूद antioxidants और phytochemicals बढ़ती उम्र के लक्षणों को कम करता है जिससे तोचा पे धुर्चुर्या नहीं होती है और कसाब बना रहता है इससे तोचा स्वस्थ पाच्चमक्तार बनी रहती है पांचमें फायदे की बात करते हैं अलसी में अलफा लाइको नाइक एसिट पाये जाता है जो arthritis, asthma, diabetes और cancer से लड़ने में मदद करता है खास तोर से colon cancer से लड़ने में यह सहयक होता है अब हम छटवे फायदे की बात करते हैं सीमित मात्रा में अलसी का सेवन करने से खून में सरकरा के इस्तर को नियंतित करता है इससे सरीर के आंतरिक भाग स्वस्थ रहते हैं और बहतर कारते हैं साथ में फायदे की बात कर लेते हैं, इसमें उपस्तित, लाइकन नामत तत्व आतों में सक्रिय होकर के ऐसी तत्व का निर्माण करता है, जो फीमेल हर्मोंस के संतुलन को बनाए रखने में महत्पूर्ट भूम का निवाता है। नौ में फायदे की बारे में बत करते हैं, साकारी लोगों के लिए अलसी ओमेगा 3 का बहतर बिकल्फ है, क्योंकि अब तक मचली को ओमेगा 3 का अच्छा स्रोथ माना जाता था, जिसका सेवन नौन बैजिर्ट्रेन लोग ही कर पाते थे। अब आप आखरी फायदे की बात करते हैं, यारगी 10 फायदे की बात करते हैं, प्रते दिन सुबह साम, एक चमबच, अलसी का शिवन का आपको पूरी तरह से स्वश्थ रखने में सहाक होता है, इसे पीस करके पानी के साथ भी लिया जा सकता है, अलसी को 19 दी यमारां में सा अठा सकते हैं आप डेली अलसी की बीच का सुवह साम सीवन करना स्टार्ट कर दीजे मेरा यकीन मानिए कि आप काफी सारी बीमारियां खतम हो जाएंगे और आप स्वस्त रहने लग जाएंगे दोस्तों आपको हमारे वीडियो कैसा लागा कमेंट करके बताइए वीडियो को लाइक सीर कीजिए चैनल को सब्सक्राब कीजिए और घंटा प्रेटों जरुद दोएगा जिससे कि आपके अपस हमारे वीडियो के नोटिवेशन बिलते रहे हैं धन्यबात